एक टूटा हुआ Tile तो मेरे ख्याल से मेरी बहुत सारी बहनों के घर में पड़ा होगा, तो क्यों ना इस Tile को एक खूबसूरत सा लुक दिया जाए, खूबसूरत सा अंदाज़ दिया जाए, और वो भी ऐसा अंदाज़ जो पच्चीसियों साल आपके गार्डन में तो पक्का टिक के रहेगा, कहीं नहीं जाने वाला भैया। इतना मजबूत कि आप पच्चीसों साल तो भूल जाइए कि आपकी आँखों से ओझल होगा। अब वो जुगाड़ है कौन सा, थोड़ा सा उसके लिए हमें काम करना होगा। नमस्कार, Jugaadu Besty पर हमेशा की तरह एक बहुत टिकाऊ, बहुत मजबूत, बहुत खूबसूरत सा जुगाड़। देखिए, टूटा Tile था ही था, यहाँ पर इसके और कुछ मैं छोटे-छोटे टुकड़े कर रही हूँ। हथौड़ी की मदद से आप इसी तरह से अपना टुकड़े कर सकते हैं। कुछ हमें बराबर नहीं करना है, बस रैंडमली आप इसको तोड़ते जाइए और ये छोटे-छोटे टुकड़ों में हो जाएंगे। जब तक मैं छोटे-छोटे टुकड़े तोड़ रही हूँ तब तक आप भी ये काम करिए, जल्दी से चैनल की घंटी बजाइए, बेल आइकन दबाने के बाद ऑल का बटन दबाना मत भूलिएगा। और क्या करना है, वीडियो को लाइक ज़रूर से ज़रूर करना है, सभी अपनों को शेयर भी कर देना है, जिससे कि ढेर सारे जुगाड़ आप तक भी पहुँचें और आपके सभी अपनों तक भी पहुँचें। चलिए भाई, आपका काम हो गया, मेरा भी हो गया, Tiles टूट गए। अब यहाँ पर ये कुछ जो बोतलें आप देख रहे हैं, ये eco bricks मैंने बनाई थी कुछ महीनों पहले। आपसे वीडियो शेयर भी किया था कि कैसे आप भी अपना ये eco bricks बना सकते हैं और अपने घर से निकली हुई बहुत सारी पॉलीथिन्स का सदुपयोग कर सकते हैं। जब ये eco bricks मैंने बनाई थी उसके बाद से बहुत सारे भाई बहन मेरे इंतज़ार कर रहे थे कि आखिरकार इनका मैंने क्या किया। तो देखिए क्या किया मैंने। एक आप यहाँ पर कोई भी अपना कंटेनर ले सकते हैं, या आप इसी तरह से आपके पास राउंड हो या स्क्वायर शेप में हो, किसी भी शेप में आप आ, कोई अपना प्लास्टिक का डोंगा ले सकते हैं, या आपके पास नहीं कुछ है तो आप कोई गत्ते का डिब्बा भी ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए कॉटन पे मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा लिया, कोई भी अपना पुराना ऑयल लगा लीजिए, बस थोड़ा सा इस कंटेनर को हमें ग्रीस करना होगा, इसलिए थोड़ा सा चिकनापन देना होगा, तो और कुछ भी नहीं है। आपके पास सरसों का तेल पड़ा है या कोई पुराना आपकी किचन का तेल पड़ा है वो थोड़ा सा लगा दीजिए, क्योंकि इससे हमें जो हम अपना पेस्ट तैयार करेंगे उससे सहूलियत के साथ निकल जाए, बस इसलिए और कुछ भी नहीं है। चलिए अब काम शुरू करें। अब इन चारों बोतलों को हमें इसके चारों कोनों पे टिकाना होगा। हालांकि ऐसे भी जब मैंने खड़ा किया तो आराम से टिकी हुई हैं, पर फिर भी इनको थोड़ा सा और मजबूती के साथ खड़ा करने के लिए, जिससे कि काम करने के बीच में कोई रुकावट ना आए, थोड़ा थोड़ा सा ग्लू गन लगा के मैंने इन बोतलों को चिपका दिया।
है ना। अगर आपको लगता है कि बोतलें कहीं नहीं गिरेंगी, आराम से खड़ी हो जाएंगी, तो कोई ज़रूरत नहीं है। बस एक थोड़ा सा अपने काम को मजबूत बनाने के लिए कि काम के बीच में बोतलें हमारी गिरे नहीं, ढूंढे नहीं, इसलिए चारों बोतलों को मैंने अपना ग्लू गन से चिपका दिया। अब ये बेस हमारा बन के हो गया तैयार। अब क्या करेंगे, अब बस इसी को बेस मान के हम लोग अपना काम आगे बढ़ाते हैं। और यहाँ पर लिया हुआ मैंने एक बर्तन, बर्तन में मैंने डाली अपनी ये ब्लैक सीमेंट। ब्लैक वाली सीमेंट आपको किसी भी हार्डवेयर की शॉप में मिल जाएगी शायद, या नहीं मिलती है आपके पास तो आपकी जो वाइट वाली सीमेंट आती है उससे भी काम चल जाएगा। ब्लैक वाली थोड़ी सी सस्ती मिल जाएगी और वाइट वाली थोड़ी सी महंगी मिलेगी। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने लिया बदरपुर, इसमें काफ़ी सारे कंकड़ पत्थर भी मिले हैं, जो मेरे पास था वो मैंने ले लिया। और ये जो कंकड़ पत्थर हैं, ये जो हम बनाएंगे मटेरियल, जो भी शेप देंगे उसको ये मजबूती देगा। आपके पास सिंपल अपना सैंड है तो वो सैंड भी मिला सकते हैं। मेरे पास इस तरह का मोटा वाला ये बदरपुर है तो वो मैंने मिला दिया। लगभग एक भाग सीमेंट ले सकते हैं, तीन भाग आप अपना सैंड ले सकते हैं। बस ये अच्छा सा घोल बन के तैयार हो गया। अब क्या करेंगे, अब हम लोग जो हमने अपने Tiles तोड़े थे ना अभी, उन टुकड़ों को रख देंगे इसके ऊपर। जो आपका चिकना वाला Tile का हिस्सा होगा उसको हम लोग रखेंगे नीचे, नीचे के साइड करके, और अपना जो खुरदुरा वाला हिस्सा होगा, जो रफ़ वाला हिस्सा होगा, वो रखेंगे ऊपर। इसी तरह से देखिए पूरे इस कंटेनर के अंदर मैंने ये अपना बिछा दिए Tiles के टुकड़े, और ये जो हमने सीमेंट और बदरपुर का घोल बनाया वो हमें डालना होगा इसी के अंदर। पहले थोड़ा थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ जिससे कि जो Tiles हैं हमारे खिसके नहीं, जहाँ पर हमने रखा है वहीं पर ये रखे रहें। तो थोड़ा सा थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ और उसके बाद क्या करूँगी, ये पूरा अपना कटोरा उठा के इसमें डाल दूँगी। ये लीजिए, कोनों से थोड़ा सा अच्छे से मैं डालना चाहती हूँ जिससे कि जो बोतलें हमने लगाई हैं तो अच्छे से इस सीमेंट के अंदर फिक्स हो जाएं मजबूती के साथ। बस किसी ऐसी जगह पर रख दीजिए जहाँ पर इसके, इसको कोई हिलाए नहीं, डुलाए नहीं, बस ये तसल्ली के साथ अपना सीमेंट जमता रहेगा। इसको दो तीन दिन तक मैंने यूं ही जमने दिया था। तीन दिन बाद जब ये अच्छे से जम गया तो मैंने इसमें डाला पानी।
ये लीजिए भाई, पानी भर देती थी मैं और उसके बाद अगले दिन ये पानी अपना निकाल के यहाँ पर फिर से मैं दोबारा पानी भर देती थी। लगातार तीन बार मैंने इसमें पानी भरा और जब तीन दिन तक ये लगातार पानी में डूबा रहा, उसके बाद इसका सारा पानी निकाल दिया और फिर से इसको मैं सूखने के लिए रखूँगी बहुत अच्छे से। इसके बाद फिर से ये मेरा आराम से दो तीन दिन तक सूखता रहा है, क्योंकि मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहती थी, मैं इसको बहुत मजबूत बनाना चाहती थी। और ये देखिए लगभग एक हफ्ते बाद का ये रिजल्ट। जैसे हमारे घरों में जब लेंटर पड़ता है तो उसमें तराई बहुत ज़रूरी होती है, उसी तरह जब भी आप कोई सीमेंट का काम करते हैं तो आप उसमें जितनी तराई करेंगे उतनी ही मजबूती आएगी। इसलिए मैंने खूब जी भर के इसमें तीन बार तराई करी और अब मैंने इसको सीधा रखा और ये देखिए थोड़ी सी ग्रेसिंग हम लोगों ने कर दी थी तो कितनी आसानी के साथ अपना ये कंटेनर बाहर आ गया। बस आपके पास सैंड पेपर पड़ा है यानी कि रेग माल पड़ा है तो आप उससे रगड़ के निकाल दीजिए, मेरे पास अभी नहीं है तो किचन से मैंने लिया अपना स्क्रबर और उससे ये अपना सीमेंट निकाल ली हूँ। आपको कोई दिक्कत आती है तो कोई नुकीली चीज़ ले ले लीजिए, जैसे कि चाकू से खुरच के आप एक्स्ट्रा जो भी इन Tiles के ऊपर हमारा सीमेंट लगा है वो खुरच के निकाल सकते हैं। और आपके पास होगा अपना, अपने हाथों का बनाया हुआ बहुत खूबसूरत, बहुत मजबूत, बहुत टिकाऊ आपका टेबल। तो था ना अपने इन इको ब्रिक्स का इससे खूबसूरत जुगाड़ और क्या हो सकता है। सीमेंट की बनी है, पच्चीसियों साल तक तो आपकी कहीं नहीं जाएगी भाई। सीमेंट का जो भी आपके पास मटेरियल होगा कहाँ टूटने वाला है। प्लास्टिक के जो पावे हमने इको ब्रिक्स के बनाए वो भी हमारे कहीं नहीं जाएंगे। तो था ना खूबसूरत सा जुगाड़। तो आप भी अपनी ढेर सारी इको ब्रिक्स बनाइए, अपने हाथों से ये पच्चीसियों साल चलने वाले स्टूल्स बनाइए और जाते जाते वीडियो को लाइक भी करिए। मिलती हूँ किसी अगले जुगाड़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।